पंक और बर्वास की बाते कल कर लें आज जमीन मिलिये थोड़ा चलना तो सीख लें नुशकार मसंचे कोड़िवादी और बाइलोजी मेंटर और यू आर वोचिंग अस्ट्रो एकर्चर बाइलोजी में इंसेक्ट स्टार्ट कर दिये थे कीट फसलों और भंडारन के प्रमुख कीट क्रॉप एंड स्टोरेज इंसेक्ट उसमें अपने दो इंसेक्ट कम्प्रीट कर लिये पहला था कात्रा रैड हेरी केटरपिलर और दूसरा अपने किया था आज़ का अपना इंसेक्ट है वो है तिडड़ा या तिड़ी या लॉकस्ट तेखे ग्रास अपर की बात करें टोटल पांच हजार स्पीसिज है वो ले अउट करती है और दल वर्ड पूरे विश्व में पांच हजार प्रजातियां मिलती है ग्रास ओपर की जो साइज में बड़ा होते हैं अब बात करतें लोकस्ट और ग्रास ओपर में क्या difference है 5000 चूस पीसीज मैंने भी बताई किसकी ग्रास ओपर की उसमें से 9 स्पीसीज है 5000 में से 9 स्पीसीज है वो बदल जाती है या रुपांतरित हो पाती है किन में टिड्डो में ग्रास ओपर है 5000 हैं, उनकी 5000 प्रजातिया हैं, उनमें से सिर्फ 9 species ही रुपांतरित हो पाते हैं कि इनमें टिड़ों में, जिसको अपने लोकस्ट बोलते हैं, तो कह सकते हैं, सभी ग्रास ओपर टिड़े नहीं होते, लेकिन सभी टिड़े ग्रास ओपर होते हैं, क्योंकि जि अब बात आती है, अपने इंडिया के अंदर, उन 9 species में से, जो आपने अभी बताया, कि 9 लोकस्ट की species मिलती हैं, 9 टिड़ी की प्रजातियां पाई जाती हैं, तो उन टिड़ी की 9 प्रजातियों में से, इंडिया में कितनी वरीगरती हैं, या इंडिया में कितनी पाई जा वो कौन गौंसी है एक तो है रेगिस्तानी टिड़ी जिसको desert locust गोला गया दूसरा कौंसा है migratory जिसको प्रवासी नहीं बोलते हैं जो इसे कहां टिकती नहीं है और तीसरा कौंसा है तो इन में से राजस्तान में जो मिलती है वो है डेजर्ट लोकस्ट रेगिस्तानी टिड़ी और उसी का आपनों ने इस चैप्टर में इस वीडियो के अंदर अपनोंने वर्णन किया है उसका डिस्क्रिप्शन अपने पढ़ेंगे उसी का अपने डिटेल के अंदर लाइफ स करती है वो पड़े तो चलिए शुरू करते हैं अपनोंने स्पीसिस कौन से ले रखिया है रेगिस्तानी टिड़ी या डेजर्ड लोकस्ट इसी का विज्ञानिक नाम उसका क्लासिकेशन वर्गिकर अपने डिसक्स करेंगे तो पहला इसका साइंटिक नेम इसका विज्ञा नाम है रेगिस्तानी टिड़ी का डेजर्ड लोकस्ट का उसके बाद ओर्डर कौन सा है गण कौन सा है ओर्थो टेरा इसका गण है और तीसरा फैमिली कौन सी है एक्री डिडी इसका जो कुल है वो रहेगा एक्री डिडी तो यह इसका वागिकन हो गया विज्ञानिक नाम ह सब्सक्राइब और सेलों फैमिली ऑफुल हो गया एक्रीडिडी इसने अभी पता ही है इसने तो रेगिस्तारी दूसरी कौन सी प्रवासिनी और तीसरी कौन सी फांव pessoa पहले तो सके बंबई यह पॉंबे स्पीसिज जो इन तीनों में से इन तीनों स्पीसिज में से जो रहिस्तानी टिटी है जो डेजर्ड लोकस्ट है वो मैक्सिमम टैमिस गोस करती है सबसे सरवादी खानी का रहते हैं सब तर देशों में इसका प्रकोप देखा लगता है दूसरी अगर स्पीसिज उसका नाम रहेगा पतंगा सकसिंटा और इन तीनों में से भी मोस्ट डेंजरस स्पीसिज कौन सी है डैजर्ड जिसको अपने पढ़ने सिस्टो सरका दिर्गे दिया अब दूसरे फैक्ट की बात करते हैं कि कौन-कौन से फसलों को नुकसान पहुंचाता है तो पिछले अपने दो कीट पढ़े थे वो भी खरीफ फसलों को नुकसान पहुंचाते हैं यह भी खरीफ फसलों को खरीफ क्रॉप्स को टेमिस कोज करता है इसके साथ साथ जो नरसरी के प्लांट होते हैं जो पोद अपने जिनको बोलते हैं नरसरी के अंदर जो प्लांट नहीं पहुंचाता आग शीशम धतूरा और जामन को कोई मुकसान नहीं पहुंचाता यह आप दिमाग में बिठाने इस इनसेक्ट में लोकस्ट में या टिड़ी में या क्रिकेट भी बोल देते हैं इसको इसको जीवनकाल में पढ़ेंगे उससे पहले इसकी जीवनकाल में phase theory में पढ़ेंगे तो अपने कुपदया चलेगा कि इसकी अलैलग स्टेजी जाती हैं इस स्टिड़े में अलैलग ग्रोध स्टेज्ञ आती हैं उस में से दो जो स्टेज है वो देखी जाती है उसका आवलोकन उसका इनलिसिस किया गया है तो पहली अवस्था कून सी है एक एकल प्रावस्था या solitary phase, दूसरा कौन सा होता है, gregarian phase या gregaria अवस्था, एकल प्रावस्था में इसके सदस्यों के संख्या बहुत कम देखी जाती है, और यह हानिकारत नहीं होती क्योंकि इसमें population नहीं होती, संख्या बहुत कम देखी जाती है, लेकिन जो gregarian जैसे आपने खेतों में देखा, वहां फुट के जुट आते हैं और फसलों को चौपट कर डालते हैं, और इन दोनों के बीच भी एक प्रावस्था उड़ाती है, वह विश्राम अवस्था, transient प्रावस्था या transient phase जिसको बलागे है, विश्राम प्रावस्था, इन दोनों क करते हैं, लाइफ साइकल भी जीवन चक्र की, इसमें कौन-कौन सी अवस्था आती है, तो मैं बता दूँ कि टिड़े का जीवन काल या जीवन चक्र है, उसके अंदर प्यूपा अवस्था नहीं पाई जाती है, या कह सकते हैं, प्यूपा रूलारवा अवस्था नहीं बल जाती है, इसमें अर्भग बनते हैं, अर्भग मतलब निम्व बनते हैं, और निम्व की पाँच अवस्था चलती है, चोटा होता है, तो बड़ा होता है, उसमें त्वक पतन चलता है, त्वक पतन मतलब मोल्टिंग चलती है, और उसके बाद, पाँच बार मोल्टिंग चल अंडे कहा देते हैं? इनको बलुई मिट्टी या बालूरेत के अंदर पसंद करते हैं और अंडे कितनी गहराई मित दे अलग-अलग इस तरह से स्टेक्षन बना लेते हैं जब यह गहराई में अंडें देते हैं तो यह ट्यूप लाइक स्ट्रिक्चर बना लेते है और उनी के अंदर ये अंडे देते हैं, अलग-अलग इन में क्या बज़े हैं, कोश बन जाते हैं, मिट्टी के अंदर जेगा बना लेते हैं, उनी के अंदर ये अंडे देते हैं, बलूगी मिट्टी, अंडों का अगर टेक्शर बात करें, अंडों का सुरूप बात करें, बा तो लंबाई में काफी लंबाव उता है चावल का दना और उसका जो चोडाई हम पर कम होती है तो लैंद इसकी रहेगी तो लेंद यहीर स्थ से 8 mm लंबे और इसकी जो सकते हैं अब बात कहिंए उष्मायन काल या प्रस्पोटन काल को हिंदिय में कई बार प्रस्पोटन काल या उष्मायन काल दोनों मेंजे निखा सकता है मतलब इसका incubation period से हु meas Chap hasarse क्या होता है उटोन शाथ कप तक समय काफी लंबा रहता है 10 से लेकर 40 दिनों का समय कुश्मायन काल माना गया है देखा लिए उसके बाद अपने बात करें मैंने अभी बात की त्वक पतन की मॉल्टिंग कितनी बार मैंने का इसमें प्यूप अवस्था और लार्व अवस्था नहीं बनती इसमें अरवक आता है निम्फ आता है तो निम्फ है पांच अवस्थां से गुजरता है यह वो पांच बार मॉल्टिंग करता है यह पांच बार त्वक पतन करता है और उसके ब पायो कंट्रोल की बात करें, जैविक नियंदरन की बात करें, तो आपने कुछ इंसेक्ट हैं, वो रेयर कर सकते हैं, या कुछ बैक्टीरिया है, उसको रेयर की जास्कते हैं, उसको अपने कल्चर कर सकते हैं, जो कंट्रोल करते हैं लोकस्ट को, तो पहला अपना रहेगा इस प्रॉक्सप्रोसिरस इसके लावा अपने बेसिलस खूरेंद जरीड़ीaster नाम जो बैक्टिरिया होता है जो क्राइज की पॉपलेशन को लोकॉपलेशन को उसको मार डालता यह तो यह भी अपने कल्चर करवा सकते हैं संवर्धित करवा सकते हैं इसके लावा मैना जो पक्षी होती है वो भी अर्बग को खा जाती है तो मैना भी अपने पाल सकते हैं रेर कर सकते हैं तिलियर नाम का एक बड ओर होता है बक्षी होता है वो भी खाता है इनके अठाफ को तो वो भी अपू अपने पाल सकते हैं या रेर कर सकते है rarely यी तो इसका हो गया बाईंट्रोल अब अपने कंट्रोल की बात करें अपने काम में ले सकते हैं ليnden powder पाउडर लिंडेन चूर्ण अपने काम में ले सकते हैं लोकस्ट को कंड्रोल करने के लिए 2% लिंडेन अपने काम में लेंगे उसको अपने ट्रेंचिंग करेंगे ट्रेंचिंग का मतलब नाली खोद देंगे चारो तरफ जो खेत है उसके चार तरफ है नाली खोद देंगे उसके निपने लिंडेन चोंड या लिंडेन पाउडरा भर देंगे कि इसके सांदरता है दू परशेंट दो संद से दो पर तीश्त लिंडेन चोंड लेकर उसको दाल है और लासाय न्यंत्रम काम और किया जासकते है Paris Green नाम का एक insecticide होता है वो graph एक तोड़ी आम भाशा में जशुआ भूसा भी गम सकते हैं तो उसके साथ अपने डाल सकते हैं पैरिश ग्रीन है वैं धूसा उसके सथा अपने मिला के डाल सकते हैं पैरिस ग्रीन को इसके लावाanoe the फ्लोरो शिलिकेट ok को भी अपने काम में ले सकते हैं उस स्में कट ने पमरेंगे अपने टिड़ी कुछ पैरस्ते अगर प्रावस्ता में बढ़ा उसके बाद अपनों मैं कंट्रोल उसके लिए रधा नेङ्स्ट वीडियों कुछ नेक्स्ट करेंगे टब अन लेहे नियू झाद